श्वेत प्रदर अर्थात सफ़ेद पानी, जिसे लिकोरिया भी कहते हैं, इस फल के कुछ दिनों के सेवन से स्वयं ही खत्म हो जाती है। इस फल का सबसे बड़ा गुण वीर्यवर्धक है। इस फल के सीजन के दौरान अगर आप सही खान पान के साथ इस फल का सेवन करते हैं अपने शरीर अनुसार, तो यह आपके वीर्य के सभी दोष दूर कर आपको वीर्यवान बना देता है। दोस्तों, इस फल का नाम है कबीट का फल, जिसे कपित्ता, बिलिन, कैथ, कटबेल और कोथा के नाम से भी जाना जाता है। कबीट का वृक्ष सारे भारतवर्ष में पैदा होता है। यह वृक्ष बड़ा और बहुत वर्षजीवी होता है। इसके पत्ते छोटे और चिकने होते हैं। इसके फूल छोटे और सफ़ेद रंग के होते हैं। इसका फल बेल के फल की तरह होता है। इसके फल की गिरी बहुत खट्टी होती है और उसमें स्थान स्थान पर बीज जमे रहते हैं। आयुर्वेद अनुसार kaitha खट्टा, कसेला, ठंडी प्रकृति का और वीर्यवर्धक और वात पित्त का नाश करता है। इसका पक्का फल हिचकी, प्यास, पित्तजनित धातु पतन और जहर के असर को दूर करता है। यह गर्म मिजाज वालों के दिल, मैदे और जिगर को ताकत देता है। कर्नाटक के अंदर ऐसे कीड़े बहुत होते हैं जिनके काटने से शरीर सूजकर फटने लगता है। वहाँ के लोग इन कीड़ों का जहर खत्म करने के लिए कबीट को खिलाते और लगाते हैं। इसके पत्तों को पानी में जोश देकर कुल्ला करने से गले के भीतर के रोग दूर होते हैं। यह मंदाग्नि और बच्चों के पेट की आंतों की तकलीफ में भी उपयोगी है। इसका छिलका पित्त में उपयोगी है। जहरीले कीड़ों के काटने पर इसके गुद्दा का लेप करने से बहुत बड़ा लाभ होता है। इसके कच्चे फल का गुद्दा निकालकर उसको सुखाकर पीस कर देने से दस्त और आव में फायदा होता है। इसके बीजों के तेल को लगाने से खुजली, दाद इत्यादि चर्म रोगों में लाभ होता है। उग्र श्वेत प्रदर की समस्या में इसके पत्ते बांस के पत्तों के साथ में पीसकर शहद के साथ चाटने से बहुत ज़्यादा लाभ होता है। इसके कच्चे फल का रस साढ़े सात मासे से सवा तोले तक की मात्रा में देने से दमे की बीमारी में लाभ होता है। इसके कच्चे फल का रस आठ ग्राम तक की मात्रा में पीपर और शहद के साथ देने से हिचकी में लाभ होता है। बंद ना होने वाली उल्टी में इसके कच्चे फल का रस पीपर और शहद के साथ अवलेह के रूप में देने से लाभ होता है। इसके बीजों का तेल लगाने से या कैथ के गुद्दे को तेल में ओटाकर उस गुद्दे को लगाने से दाद, खुजली इत्यादि चर्म रोग दूर होते हैं। बेलगिरी और कैथ के गुद्दे का शरबत पीने से पेट के सभी रोगों में आराम होता है और शरीर की अनावश्यक गर्मी शांत होती है।
तो दोस्तों, ये थी कबीट के फल के बारे में मेरी जानकारी। अगर यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं और आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, जो कि बिल्कुल फ्री है।